इतनी कच्छा से आप ये समझिये कि यदी आप यदी अपने भाईयों का अधिकार छीन कर अपने बच्चों को देना चाहे रहे हैं तो अधिकार छीन लोगे पर छीना हुआ अधिकार आपका सरवनास ना कर दे तो आप कह देना मैं, लिखित मैं आपको कह सकता हूँ, आप किसी का हक खाओगे, खालो अपने भाई का, खालो अपने भाई का हक, खालो अपने छोटे और बड़े भाई का हक, खालो पडोसियों का हक, तुम्हें अभी मज़ा आएगा ना, चोरी करने में, खाने में, पर वह जो तुम खा रहे हो वह तुमारा सरवनास करेगा मरोगे तो कोई रौने वाला नहीं बचेगा अभी सुनना आगे यही होगा इसी लिए जो खुद की कमाई है ना जो खुद का है उस पर आनंद से जिया करो आनंद से रहा करो हमारे पडोसी के घर में सौने की दीवारें खड़ी हैं हमें उससे कोई मतलब नहीं हमारे आखों के सामने किसी का करोड़ों का हीरा पड़ा हो हमारे लिए माटी है हमारी मेहनत का जो पैसा है वो हमारा है और फोकट का, फिरी का, पाप का, ब्रश्टाचार का जो है उस पर हमारा कोई अधिकार नहीं है उसे एक करोड रुपईया रास्ते में पड़ा हुआ तुम्हें मिल जाए तो मत उठाना एक करोड रुपईया तुम्हें कोई गलत ढंग से दे तो मत लेना क्योंकि ये करोड लेने के बाद वह एक करोड तुम्हारी जितनी शांती है वो सांती भी लेकर चला जाएगा पहली तो मजाएगा मैं करोड पती हो गया लेकन बाद में जो खुजली होती है न खुजली में खुजलाने में बड़ा मजाता है लेकर उसके बाद जो जलन होती है न वो बड़ी दरदनाक होती है ब्रश्टा चार करने में बड़ा मज़ा था मिल गया फोकट का मिल गया गलत ढंग से कमा लिया मिल गया पर जब उसका जो रेक्शन होता है न हाजी वो गजब कर देता है इसलिए आप से मेरी हाँज जोड़ कर विनती है गलत ढंग से एक रुपे भी मत कमाईएगा मेहनत का कमाईएगा द्रतराष्ट ने यही गलती की भाई का अधिकार हडप लिया आपका भी यदि आपने अपने भाई का कोई अधिकार हडपा हो तो सम्मान एज़त से लटा दो इसी से तुमारी और तुमारी बच्चों की भलाई है नहीं तो आगे बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा अरे तुमारा भाई भले ना देखे पर विधाता तो देख रहा है वो अंधा थोड़ी है ध्रतराष्ट अंधे थे भगवान थोड़ी अंधे है इसलिए गलत ना हो किसी के साथ अच्छा लाच्छा ग्रह में बंद किया लाच्छा ग्रह में बंद किया कौरवों ने पांडवों को लाच्छा ग्रह में बंद किया और आग लगा दी संयोग से भगवान की क्रिपा से बिदुर जी ये मर मजान गए और भगवान की प्रेरणा से पांचों पांडव कुंती सहित अब सोचिए इतना दुष्ट ये दुर्योधन है कि कुंती मातावी है और पांचों मां और पांचों बेटों को मारने का पूरा सड़यंत रच दिया गया के द्वारा दुरियोधन के द्वारा अब जब दुरियोधन के द्वारा सड़यंत रचा गया और लाक्षा ग्रह में आग लगाई तो पांडव नीचे से निकल के भागे गुफा से और वहां पर पांच लोग सचमुछ जलकर मर गए है ना तो हल्ला यहीं फैल गया कि पांड अब कुंती चली गई मेरे बच्चे चले गई पर अंदर बड़े प्रसन्न थे ठीक मर गई ठीक मर गई ठीक मर गई हमारा तो रास्ता साफ हो गया साफ होग ऑर उपर से रो रहे हैं आंदर से खुच से दुरियोधन बड़ा खुच्ष भूला नहीं जमा रहा कि पांड़ो मर गई पांडव मर गई अब देखिएगा दूसरों को मार कर जिंदा जलाने का प्रयास किया अब किसी आदमी को आप जिंदा जलाएं और उसकी संपत्ती से आप कहें कि संपत्ती हमने इस संपत्ती की असली मालिक को जिंदा जला दिया और ऐसंपत्ती अब तुम हमें सुख तो क्या ऐसी संपत्ती तुम्हें सुख देगी और दुर्योजन ने यही चाहा पांडवों को जला दिया आग में और अच्छा पांडव तो बचके निकल गए पर इने लग रहा है कि मर गए इन लोगों ने तो तेरही वेरही वी कर ली पांडवों की तेरही वी कर ली कुंती की तेरही वी कर ली यो बड़े खुसी मना रहे हैं ठीक मर गए ठीक मर गए पर जाको रखें राम जी मार सकें ना कोई बाल ना बाका कर सकें जग मैं जो बहरी होए अरे कौन उन्हें मारेगा जिन्हें बचाने वाले स्वें भगवान स्री कृष्ण हो इसलिए कहा करता हू जमाने पर विस्वास ना करो भगवान पर विस्वास करना सीखो आग में इतनी ताकत नहीं हैं कि भगवान के भगत को जला सकें इसलिए मरते दम तक भगवान के स्री चरणों में विस्वास बनाए रखिएगा लाख दुसमन आपके साथ आपको मारने का प्रयास कर रहे हो लाख दुसमन एक तरफ और मेरे स्री कृष्ण की कृपा एक तरफ इसलिए केवल विस्वास विस्वासो ही फल दायका मंत्र जाप ममद रण विस्वासा भागवान के स्री चरणों में केवल विस्वास रखियेगा